नमस्कार दोस्तों, मैं पवन सर आप सभी छात्रों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel HP YouTube classes में। चलिए दोस्तों, एक और शानदार क्लास के साथ आज की हम क्लास की शुरुआत करने चल रहा हूं। दोस्तों आज की बात करें, अगर आज की क्लास की बात करें तो आज की क्लास बहुत ही शानदार होने वाली है, क्योंकि आज क्लास 10-12 के हिंदी के अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन को लेकर के आया हूं, जो बहुविकल्पी क्वेश्चन होते हैं दोस्तों। ये बोर्ड एग्जाम से क्वेश्चन आ, कहा जाता है लिया गया है दोस्तों। यही सारे क्वेश्चन आपके पेपर सेट में जो जरूर पूछेंगे। तो मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि इस video को पूरा देखना होगा, शुरू से लेकर के अंत तक का, आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ से किस तरह से क्वेश्चन हमारे पेपर में आएंगे और किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दोस्तों आप लोग यकीनन बता रहा हूँ कि ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। तो आप चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। अभी तक का इस चैनल को जो भी सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर ले और सभी लोगों के पास ये सेंड कर दिया जाए। तो चलिए दोस्तों क्लास की शुरुआत करते हैं जल्दी से। देखिए क्लास 12 हिंदी 2024 का जो पेपर होगा वहाँ से ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन लिए गए हैं। 15 अति महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न हैं। ये पंचानवे परसेंट दोस्तों रियल में आपको बता रहे हैं, यहाँ से क्वेश्चन मिलेगा। और बात करें दोस्तों 10 नंबर आपको पक्का, क्योंकि आपके 10 नंबर आते हैं दोस्तों, 10 नंबर आपके 100% यहाँ से क्वेश्चन जरूर मिलेंगे। आप लोग इसको अच्छे से देख लीजिए, पूरा शुरू से लेकर के अंत तक आपको देखना होगा। चलिए शुरुआत करते हैं पहला क्वेश्चन की। पहला क्वेश्चन दोस्तों लिखा है, छायावाद के प्रवर्तक माने जाते हैं। दोस्तों आपसे कह रहा है कि छायावाद के प्रवर्तक माने जाते हैं। ऑप्शन ए निराला जी, बी आप बी है जयशंकर प्रसाद, सी सुमित्रा नंदन पंत, डी आपसे महादेवी वर्मा। तो याद रखना छायावाद के जो प्रवर्तक माने जाते हैं वो जयशंकर प्रसाद जी को कहते हैं। किसको कहते हैं? जयशंकर प्रसाद जी होते हैं छायावाद के प्रवर्तक की बात करें तो। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। तो आज का जो दूसरा क्वेश्चन होगा वो कह रहा है कि सुमित्रा नंदन पंत की रचना नहीं है। सुमित्रा नंदन पंत की रचना नहीं है। पल्लव, खा नंबर में लिखा है स्वर्ण धूली, गा नंबर में लिखा है ग्रंथि, और घा नंबर में लिखा है रसवंती। तो इसका जो आंसर होगा दोस्तों सुमित्रा नंदन पंत की रचना नहीं है। तो ये देखिए पल्लव भी इनकी रचना है, स्वर्ण धूली भी इनकी रचना है, ग्रंथि भी है। अगर बात करें तो ये आपका डी नंबर अर्थात घा नंबर है इसका सही आंसर, जो सुमित्रा नंदन पंत की रचना नहीं है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीसरा।
क्वेश्चन नंबर तीसरा अगर बात करें, लिखा है चित्रधार, चित्रधार काव्य की रचना है, काव्य की भाषा है। कह रहा है कि चित्रधार काव्य की भाषा है, तो ऑप्शन का नंबर लिखा है अवधि, ब्रज, कन्नौजी, भोजपुरी। तो दोस्तों अगर चित्रधार काव्य की जो भाषा होती है वो कौन सी होती है, तो वो ऑप्शन हो, होती है ब्रज भाषा। कौन सी भाषा होती है? ब्रज भाषा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन देखते हैं चौथा। क्वेश्चन चौथा लिखा है आ, पपीहों, पपीहों की वह पीन पुकार, पपीहों की वह पीन पुकार किसकी पंक्ति है? किसकी पंक्ति है? तो इसका ऑप्शन देखा जाए तो ऑप्शन का नंबर में लिखा है भारतेंदु की, जयशंकर प्रसाद जी, सुमित्रा नंदन पंत, महादेवी वर्मा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो दोस्तों क्या होगा? सुमित्रा नंदन पंत, सुमित्रा नंदन पंत। ठीक है, चलिए क्वेश्चन देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगर अगला बात करें क्वेश्चन नंबर पांचवा जो लिखा है ग्रंथि काव्य संग्रह के रचयिता हैं, ग्रंथि काव्य संग्रह के रचयिता हैं सुमित्रा नंदन पंत, महादेवी वर्मा, रामधारी सिंह दिनकर, अयोध्या सिंह उपाध्याय, हरि अवधि। तो ग्रंथि काव्य, काव्य संग्रह की जो रचनाकार हैं वो कौन है भैया? आपका ऑप्शन ए नंबर होगा सुमित्रा नंदन पंत जी। ठीक है, चलिए क्वेश्चन देखते हैं छठा। तो बात करें दोस्तों छठा क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हर साल एग्जाम में पूछता है, तो इस क्वेश्चन को आप लोग जरूर अच्छे से देख करके जाना होगा एग्जाम में। यमा आपसे पूछ रहा है यमा किसकी रचना है, यमा किसकी रचना है? तो ऑप्शन का है जयशंकर प्रसाद की, महादेवी वर्मा की, आज्ञेय की, सुमित्रा नंदन पंत की। तो याद रखना यमा जो होती है, यमा रचना है किसकी भाई? महादेवी वर्मा जी की। किसकी है? महादेवी वर्मा जी की। तो इस तरह से आपने देखे छः और क्वेश्चन मैं आगे आपको दिखा रहा हूँ जी। देखते हैं क्वेश्चन अगला आपसे क्या कह रहा है। क्वेश्चन अगला बात करें दोस्तों, लिखा है छायावाद, छायावाद काल का काल निर्धारण कीजिए। कह रहा है आपसे छायावाद काल का काल निर्धारण कीजिए। दोस्तों अगर जैसे पूछा, पूछा जाता है कि छायावाद काल का प्रारंभ कितने से कितने वर्ष तक चलता है या कहाँ से कहाँ तक चलता है, तो वही क्वेश्चन इसमें भी दिया गया है। कह रहा है का ऑप्शन में दिया है सन 1900 से 1922 ईस्वी तक, खा ऑप्शन में दिया है सन 1938 से 1943 ईस्वी तक, गा ऑप्शन दिया है सन 1919 से 1938 ईस्वी तक, घा ऑप्शन दिया 1943 से अब तक। तो इसमें आपसे पूछा जा रहा है कि छायावाद का काल का काल निर्धारण कीजिए, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन गा सही होगा, 1919 से 1938 ईस्वी तक इसका क्या होता है दोस्तों, काल चलता है। ठीक है, छायावाद का। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन।
फिर नेक्स्ट अगला क्वेश्चन लिखा है आपसे कामायनी, ये भी क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, कामायनी के प्रथम सर्ग का नाम क्या है? कामायनी के प्रथम सर्ग का नाम क्या है? ऑप्शन का चिंता, खा नंबर आशा, गा नंबर छद्र, आ, दृढ़, ये ऑप्शन दिया है। तो इसका जो आंसर होगा कामायनी के प्रथम सर्ग का नाम है वो क्या होगा दोस्तों? चिंता। इसका आंसर क्या है? चिंता। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा लिखा है राम की शक्ति पूजा कविता के रचयिता हैं। क्वेश्चन यही कह रहा है राम की शक्ति, राम की शक्ति पूजा कविता के रचयिता हैं। ऑप्शन का जयशंकर प्रसाद, खा ऑप्शन दिया है मैथिली शरण गुप्त, गा ऑप्शन दिया है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, घा नंबर दिया है आगे। तो इसके जो राम की शक्ति पूजा कविता के रचनाकार हैं वो ऑप्शन है भैया आपके गा नंबर सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी हैं। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन बात करें दोस्तों दसवां नंबर, नौका विहार का संबंध किस नदी से है? ये भी क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन दोस्तों बहुत सारे एग्जाम में आपसे बनाए जाते हैं, अक्सर पूछे भी जाते हैं। क्वेश्चन यही कह रहा है नौका विहार का संबंध किस नदी से है? गंगा नदी से, यमुना नदी से, सरस्वती नदी से, घाघरा नदी से। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो दोस्तों क्या होगा? गंगा नदी से। किसका? तो नौका विहार का जो संबंध है वो किस नदी से है दोस्तों? तो नौका विहार गंगा नदी से संबंध है। ठीक है, अगला, अगला क्वेश्चन देखिए लिखा है, लिखा प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब हुई थी? प्रगतिशील आपसे कह रहा है कि प्रगतिशील लेखक संघ की जो स्थापना है दोस्तों वो कब हुई थी, यही आपसे पूछ रहा है। देखिए उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी में, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में, उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन घा नंबर सही होगा, उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी में ही इसका आ, लेख स्थापना हुई थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं। लिखा है तोड़ती पत्थर रचना है, तोड़ती पत्थर किसकी रचना है? जयशंकर प्रसाद की, मैथिली शरण गुप्त की, सूर्यकांत त्रिपाठी की, आज्ञेय की। तो दोस्तों आपसे ये पूछा जा रहा है कि तोड़ती जो पत्थर है वह किसकी रचना है, तो याद रखना ये अगर इसका आंसर देंगे सूर्यकांत त्रिपाठी जी हैं। कौन है भाई? सूर्यकांत त्रिपाठी जी हैं। तो दोस्तों अगर इन्हीं तरीके से इस तरह से ऐसे क्वेश्चन अगर आप लोग तैयार कर लेते हैं तो आप लोग के लिए बहुत ही बेहतर रहेगा।
आप लोग अच्छे नंबर से एग्ज़ाम अपना क्वालिफाई करेंगे, ठीक है। और बात करें इसके जो आपका प्रत्यय उपसर्ग आता है लिखने के लिए, ये भी सारे आते हैं। फिर अगर काव्य संग्रह से या गद्य संग्रह से देखा जाए, वहाँ से भी आपसे लिखने के लिए आता है। तो मैं लगातार आप लोग के लिए ऐसे ही सारे video लेकर के आऊँगा, बस आप लोग अच्छी से तैयारी करिए, ठीक है। जितनी हो सके ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी करिए और मज़ा आएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली क्लास में। आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, आप सभी लोगों ने अपना इतना अमूल्य समय दिया। धन्यवाद।